दोस्तों, अगर आप भी RohitSharma को एक महान खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, वर्ल्ड कप जीत के बाद कप्तान Rohit ने खाली मैदान की मिट्टी जीता करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल, सेट किया अद्भुत एग्जाम्पल। तो दुनिया भर में Rohit की खूब तारीफ की जा रही है। यहां तक कि अब सचिन तेंदुलकर से लेकर रिकी पॉन्टिंग, शोएब अख्तर से लेकर खुद एबी डिविलियर्स जैसे बड़े बड़े दिग्गज खिलाड़ियों ने भी अब Rohit के इस महान कारनामे से प्रभावित होकर उन्हें सलाम ठोका है। तो आखिर ऐसा क्या कुछ कहा इन सभी दिग्गजों ने Rohit के इस जेस्चर पर, जिसे सुना आप भी दंग रहने वाले हैं। उन सब के बयान तो हम आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, RohitSharma, ViratKohli और महेंद्र सिंह धोनी में से कौन है सबसे महान खिलाड़ी और कप्तान? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, हर काली अंधेरी रात के बाद सफलता की सुबह जरूर होती है और ऐसा ही कुछ भारतीय टीम के साथ भी हुआ। आखिरकार 29 जून की शाम वो पल आया है जिसका पूरे हिंदुस्तान को बेसब्री से इंतजार था, खासतौर से भारतीय कप्तान RohitSharma को। जी हां, RohitSharma पिछले 2 साल से आईसीसी ट्रॉफी जीतने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फाइनल में पहुंचकर चूक जा रहे थे। 2023 में टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में हमें ऑस्ट्रेलिया ने हरा दिया था। इसके बाद इस साल वनडे वर्ल्ड कप में लाजवाब प्रदर्शन के बावजूद टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया के हाथों फाइनल में हार गई। इस हार से RohitSharma बुरी तरह से टूट गए थे और खूब रोए थे। कई दिनों तक वो इसी गम में डूबे रहे, लेकिन फिर उनकी तगड़ी वापसी की एक नए जोश और जुनून के साथ उन्होंने T20WorldCup 2024 की तैयारी शुरू कर दी। लगातार 2 फाइनल हारने के बाद जब बारबाडोस में कामयाबी मिली तब उन्होंने अलग-अलग तरीके से इस जीत का जश्न मनाया। जीत के बाद RohitSharma इमोशनल होकर जमीन पर लेट गए। उन्होंने सबसे पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदाज में इस जीत को सेलिब्रेट किया। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदाज में उन्होंने हाथ को जोर से जमीन पर दे मारा। Rohit वहीं रोने लगे। वहीं Rohit भी फिर भारतीय झंडे को बीच मैदान में ही गाड़ते भी नजर आए। वहीं तो ट्रॉफी को उन्होंने एक अलग अंदाज में कलेक्ट किया। इस मामले में उन्होंने फीफा वर्ल्ड कप 2022 के अर्जेंटीना के कप्तान लियोनेल मेसी को कॉपी किया। इतने नहीं, ट्रॉफी सेलिब्रेशन होने के बाद Rohit बारबाडोस के मैदान पर ऊंची पिच पर गए जहां पर मैच खेला गया। इसके बाद वो पिच की थोड़ी सी मिट्टी उठाकर खा लेते हैं। इसे देखकर फैंस काफी हैरान थे। फैंस को समझ नहीं आ रहा था कि आखिरकार Rohit ने ऐसा क्यों किया, लेकिन Rohit ने अपने इस अंदाज में सबका दिल जीत लिया। उनके इस अतरंगी सेलिब्रेशन को बेहद पसंद किया जा रहा है और अब उसकी खूब तारीफ भी हो रही है। और अब दुनिया भर के कई बड़े-बड़े दिग्गजों ने भी RohitSharma को इस मोमेंट की वजह से सलाम ठोका है, जहां अब खुद god of cricket Sachin Tendulkar भी Rohit के काफी, उनसे काफी इंप्रेस थे। उन्होंने बड़ा बयान देते हुए कहा, जिस क्रिकेट के मैदान पर आपने पूरी उम्र निकाल दी, जहां अपना खून पसीना एक किया, अपने देश का सालों साल गौरव बढ़ाने के लिए दिन रात मेहनत की, वहां वर्ल्ड कप जीतने के बाद उस मैदान का स्वाद चखना तो बनता ही है। यदि मुझे आज याद आया होता तो मैं 2011 वर्ल्ड कप में ही ये कर चुका होता, लेकिन Rohit ने मेरा अधूरा सपना पूरा कर दिया। Thank you Rohit, मुझे आप पर गर्व है। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया के महंत कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने भी कह डाला कि मुझे ये सारी चीज़ें पसंद नहीं है, लेकिन जब Rohit ने यह किया तो मैं भी काफ़ी इमोशनल था। उनकी आंखों में आंसू बह रहे थे। तब मुझे ऐसा लगा कि जो Rohit कर रहे हैं बिल्कुल सही है, क्योंकि आप जीत के बाद जो भी करते हैं वो हमेशा के लिए इतिहास के पन्नों में लिख जाता है। ऐसे में ये सेलिब्रेशन भी इतिहास के पन्नों में लिखा जा चुका है। इस मैदान में Rohit ने अपना खून पसीना एक किया, वहां की मिट्टी खाकर उन्होंने अपनी किस्मत को अपने खून से लिख दिया था। दिल से सल्यूट है Rohit के जिगरे को। उनके अलावा शोएब अख्तर भी Rohit की तारीफ करने से खुद को रोक नहीं पाए। उनका मानना है कि मैं हमेशा से चाहता था RohitSharma वर्ल्ड कप जीतें। Rohit हमेशा मेरे पसंदीदा खिलाड़ी थे और इस वर्ल्ड कप जीत के बाद तो मेरे दिल में उनके लिए रिस्पेक्ट आसमान छू रही है। न केवल ये खिलाड़ी खास है बल्कि उनका सेलिब्रेशन, उनका इंटेंट और उनका अंदाज सब कुछ खास है और ये सेलिब्रेशन अब मेरा one of the best celebration बन चुका है। Rohit ने अपनी जीत को और भी स्पेशल और यादगार बना दिया है। खुदा उन्हें ऐसी बरकत देता रहे। तो वहीं दोस्तों एबी डिविलियर्स ने तो ये तक कह दिया कि जब Rohit ने मिट्टी खाई थी तब मुझे लगा कि वो हमें चिढ़ा रहे हैं, लेकिन उस समय मैं काफी गुस्से में था, इसीलिए मैं ठीक से सोच नहीं पा रहा था। पर Rohit की जितनी तारीफ करो उतनी कम है। वो एक महान खिलाड़ी और एक महान कप्तान तो हैं ही, साथ ही साथ एक ग्रेट इंसान भी हैं। उनकी आंखों से निकला हर एक आंसू ईमानदारी से भरा हुआ था। मुझे लगता है कि वो इस वर्ल्ड कप के सबसे ज्यादा हकदार थे। जो खिलाड़ी मैदान की मिट्टी खा सकता है, अपनी जीत के बाद वो सोचो कितना तड़प रहा होगा इस ट्रॉफी के लिए। सच में Rohit दिल चाहता है मैं आपको सल्यूट करूं। तो दोस्तों इन सबके बयान सुनने के बाद अब आप Rohit की महानता को, इस मोमेंट को 10 में से कितने नंबर देना चाहेंगे, अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों RohitSharma पिछले 2 साल से आईसीसी ट्रॉफी जीतने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फाइनल में पहुंचकर चूक जा रहे थे। 2023 में टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में हमें ऑस्ट्रेलिया ने हरा दिया था। उसके बाद इस साल वनडे वर्ल्ड कप में लाजवाब प्रदर्शन के बावजूद टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया के हाथों फाइनल में हार गई। इस हार से RohitSharma बुरी तरीके से टूट गए थे और खूब रोए थे। कई दिनों तक वो इसी गम में डूबे रहे, लेकिन फिर उन्होंने तगड़ी वापसी की। एक नए जोश और जुनून के साथ उन्होंने T20worldcup 2024 की तैयारी शुरू कर दी। लगातार दो फाइनल हारने के बाद जब बारबाडोस में कामयाबी मिली, तब उन्होंने अलग अलग तरीके से इस जीत का जश्न मनाया। जीत के बाद RohitSharma इमोशनल होकर जमीन पर लेट गए। उन्होंने सबसे पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदाज में इस जीत को सेलिब्रेट किया। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदाज में उन्होंने हाथ को जोर से जमीन पर दे मारा। Rohit वहीं रोने लगे। वहीं Rohit फिर भारतीय झंडे को बीच मैदान में गाड़ते भी नजर आए। वहीं तो ट्रॉफी को उन्होंने एक अलग अंदाज में कलेक्ट किया। इस मामले में उन्होंने फीफा वर्ल्ड कप 2022 के अर्जेंटीना के कप्तान लियोनेल मेसी को कॉपी किया। इतने नहीं, ट्रॉफी सेलिब्रेशन होने के बाद Rohit बारबाडोस के मैदान के उस पिच पर गए जहां पर मैच खेला गया। इसके बाद वो पिच की थोड़ी सी मिट्टी उठाकर खा लेते हैं। इसे देखकर फैंस काफी हैरान थे। फैंस को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर Rohit ने ऐसा क्यों किया। वहीं अब खुद RohitSharma ने इसका खुलासा किया। उन्होंने बताया कि आखिर उन्होंने जीत के बाद मिट्टी क्यों खाई। RohitSharma ने कहा, हाँ, जीत के बाद मैं काफी ज्यादा भावुक हो गया था। मेरे इमोशंस पर कंट्रोल नहीं थे। भला ऐसा क्यों ना हो, इतनी मेहनत करने के बाद मेरा सपना जो पूरा हुआ है। इसके बाद Rohit से जब सेलिब्रेशन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, वो मेसी जैसा सेलिब्रेशन मैंने Kuldeep Yadav के कहने पर किया था।
मुझे तो पता भी नहीं था कि वो मैसी का सेलिब्रेशन है। कुलदीप ने मुझे ऐसा करने को बोला तो मैंने किया। वहीं रही बात झंडा गाड़ने की, तो मैंने इसीलिए किया क्योंकि जय शाह सर ने कुछ महीने पहले मुझ पर विश्वास जताया था और कहा कि Rohit शर्मा की कप्तानी में हम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतेंगे और बारबाडोस में भारतीय झंडा गाड़ेंगे। वर्ल्ड कप जीत कर मैंने उनका प्रॉमिस तो पूरा किया, सोचा झंडा गाड़कर उनका दूसरा प्रॉमिस भी पूरा कर दूं। वहीं दोस्तों, इसके बाद जब Rohit से पूछा गया कि उन्होंने पिच की मिट्टी क्यों खाई, तब उन्होंने कहा, दरअसल मैं टेनिस प्लेयर नोवाक जोकोविच का बहुत बड़ा फैन हूं, वो भी जीत के बाद कुछ ऐसे ही सेलिब्रेशन करते थे। मैंने पहले ही सोचा था कि अगर मैं वर्ल्ड कप जीतूंगा तो मैं भी कुछ ऐसा ही करूंगा। जिस पिच पर हमने वर्ल्ड कप जीता उसका स्वाद लेना तो बनता था। दोस्तों, आपको बता दें, टेनिस के दिग्गज खिलाड़ी नोवाक जोकोविच जब भी अपना कोई टाइटल अपने नाम करते हैं, उन्हें टेनिस कोर्ट के घास को खाकर सेलिब्रेट करते हुए देखा जाता है और Rohit उनके बहुत बड़े फैन हैं, इसीलिए उन्होंने भी ऐसा किया। दोस्तों, इस पर अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।
दोस्तों, जैसा कि आपको पता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में भारत ने काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन करते हुए लगातार आठ मैचों में जीत दर्ज करने के साथ फाइनल में अपनी जगह पक्की की थी और फाइनल मैच में साउथ अफ्रीका को सात रनों से हराकर वर्ल्ड कप को अपने नाम किया, जहां पर भारतीय टीम ने साउथ अफ्रीका की टीम को हराने के साथ तेरह साल के बाद भारत को वर्ल्ड कप दिलाया है। साथ ही में ग्यारह साल के बाद कोई आईसीसी टूर्नामेंट भारतीय टीम के पक्ष में किया। इतना ही नहीं, भारतीय टीम ने सत्रह सालों के बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को अपने नाम किया। ऐसे में भारतीय टीम के दूसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने और चौथी बार वर्ल्ड कप विजेता बनने के बाद भारत के महान उद्योगपति और दिग्गज व्यक्तियों ने भारतीय टीम को मालामाल कर दिया है। दरअसल भारतीय टीम के चैंपियन बनने के बाद नरेंद्र मोदी ने भारतीय टीम को जीत की बधाई दी, जहां पर पीएम मोदी ने कहा कि इंडिया को इस भव्य विजय के लिए सभी देशवासियों की तरफ से ढेर सारी बधाई। आज 140 करोड़ देशवासी आपके इस शानदार प्रदर्शन के लिए गर्व का अनुभव कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने भारतीय टीम के चैंपियन बनने के बाद प्रत्येक खिलाड़ियों को पांच पांच करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। इसके अलावा मुंबई इंडियंस की टीम के मालिक मुकेश अंबानी ने भारतीय टीम को जीत की बधाई दी और भारतीय टीम के सभी खिलाड़ियों को दो दो करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। इसके अलावा भारत के महान उद्योगपति रतन टाटा ने भारतीय टीम के चैंपियन बनने के बाद सभी खिलाड़ियों को जीत की बधाई दी। साथ ही में उन्हें टीम के सभी खिलाड़ियों को टाटा की तरफ से एक गिफ्ट देने का भी ऐलान किया गया और सभी को एक एक करोड़ रुपए देने की घोषणा की गई। इसके अलावा महिंद्रा ग्रुप के मालिक उद्योगपति आनंद महिंद्रा ने भारतीय टीम के सभी खिलाड़ियों को महिंद्रा की तरफ से कार गिफ्ट करने का ऐलान किया है और भारतीय टीम को पांच करोड़ रुपए देने का ऐलान किया और जीत की बधाई दी। इसके अलावा अडानी ग्रुप के मालिक उद्योगपति गौतम अडानी ने भारतीय टीम की जीत के बाद भारतीय टीम को बधाई दी है। साथ ही में उन्होंने भारत के चैंपियन बनने के बाद सभी खिलाड़ियों को दो दो करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। इतना ही नहीं, बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने भारतीय टीम को जीत की हार्दिक बधाई दी और भारतीय टीम को 125 करोड़ रुपए इनाम के तौर पर देते हुए कहा कि मुझे आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के विजेता भारतीय टीम के लिए 125 करोड़ रुपए की इनाम राशि की घोषणा करते हुए खुशी हो रही है। टीम ने पूरे टूर्नामेंट में असाधारण प्रतिभा, दृढ़ संकल्प और कौशल का शानदार प्रदर्शन किया। इस उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए सभी खिलाड़ियों, कोचों और सहयोगी स्टाफ को बधाई। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है भारतीय टीम को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किस खिलाड़ी के दम पर जीतने का मौका मिला? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, वर्ल्ड कप जीतने के बाद टी ट्वेंटी से ViratKohli, RohitSharma और Ravindra Jadeja ने किया संन्यास का ऐलान। तो दुनिया भर के दिग्गजों ने दिया बड़ा बयान, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी रह जाएंगे हैरान।